जी हाँ, आपने बिल्कुल सही समझा, देश भर के School काफ़ी लंबे समय तक बंद होने वाले हैं। कब तक School बंद रहेंगे मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उसके साथ साथ एक बहुत जो इम्पोर्टेंट बात, जबकि पूरा देश मुश्किल में है और आपके School भी काफ़ी लंबे समय तक बंद होने वाले हैं, तो उस समय को आप अपने लिए कैसे यूज़फुल कर सकते हैं, उस चीज़ का आप कैसा फ़ायदा ले सकते हैं जो आपकी पढ़ाई के लिए, आपके लिए, दोनों के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। इस चीज़ को आप ज़रूर जानिए और वीडियो को लास्ट तक देखिए और अपने लिए कुछ अच्छा ज़रूर कीजिए। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि पिछले 18 दिनों से पूरा भारत, हमारा पूरा देश लॉकडाउन है और उसके पीछे का रीज़न आपको भली भांति आपको पता है, जिसके कारण सभी को बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। आप Student इस बात का अनुमान भी नहीं लगा सकते कि इतने दिन बंदी के कारण पूरे देश की जो इकोनॉमिक्स है, जो अर्थव्यवस्था है और उसके अलावा जितने भी लोग में देश है उन सब की क्या सिचुएशन है, आप इस बात का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। खैर वो तो अपने हाथ में है नहीं, ये बहुत ज़रूरी था, अगर ये नहीं होता तो और चीज़ें बहुत ज़्यादा बिगड़ सकती थी। हालांकि अभी भी सारी चीज़ें अच्छी नहीं है, धीरे धीरे ये चीज़ और बुरी ही होती जा रही है। ये सभी हमारे हाथ में नहीं है, बस हम अपनी सुरक्षा खुद कर सकते हैं, घर में रह सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि पिछले 18 दिन से पूरा भारत लॉकडाउन है, जो कि 14 अप्रैल तक रहने वाला था, लेकिन सिचुएशन अभी ठीक नहीं हुई है, वो धीरे धीरे और बिगड़ती जा रही है। उसी को देखते हुए ये लॉकडाउन और आगे बढ़ने की उम्मीद है। ये तो सिर्फ होगी पूरे भारत की, पूरे बाजार की सारी चीज़ों की, लेकिन दोस्तों अगर हम School की बात करें तो आपका School और ज़्यादा लंबा तक बंद रहने वाला है। इनफैक्ट कुछ ज़्यादा ही और दिन आपके School बंद रहेंगे। तो अब बात करते हैं कि आपके School कब तक बंद रहेंगे। देखिए, डिपेंड करता है अलग अलग स्टेट पे, लेकिन फिर भी जो बहुत जगह देखा गया है और जो कई राज्यों में ये लागू भी हो चुके हैं, कई राज्यों में ऐसी खबर आ रही है कि उस राज्य के School कब तक बंद रहेंगे। जैसे कि हम यूपी की बात कर ले, उड़ीसा की बात कर ले, कर्नाटका की बात करें, एमपी की बात कर ले, राजस्थान की बात कर ले, तो ऐसे बहुत सारे स्टेट हैं जिन्होंने कहीं ना कहीं ऐसा मैसेज ज़रूर दे दिया कि वहाँ के School जो है लंबे समय तक बंद रहेंगे। और इसको देखते हुए धीरे धीरे जिस तरीके की सिचुएशन हो रही है पूरे भारत में ये चीज़ लागू हो ही जाएंगी। अब हम बात करते हैं कि कब तक School बंद रहेंगे। तो देखिए, School जो है आपके अभी के अकॉर्डिंग जून तक बंद रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, जून तक School बंद रहेंगे। उड़ीसा गवर्नमेंट ने कहा है कि उड़ीसा के जितने भी School है वो 17 जून के बाद खुलेंगे और वही स्थिति यूपी की भी है, महाराष्ट्र की भी है, राजस्थान की भी है। तो आप ऐसा मान सकते हैं कि पूरे भारत में जो भी School है जून के मिड में, या फिर अगर सिचुएशन और ख़राब हुई, भगवान ना करे कि ऐसा कुछ हो, लेकिन अगर सिचुएशन नहीं सुधरी तो और वो आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन हम ऐसा उम्मीद करते हैं कि तब तक काफ़ी चीज़ें कंट्रोल हो जाएंगी और सारी चीज़ें सारे लोगों का जो जीवन यापन है वो नॉर्मल स्थिति में आ जाएगा। दोस्तों अब बात होती है कि आपके पास अभी करीब 2.5 महीने से ज़्यादा टाइम है, 2.5 महीने तो आपके पास है ही, 2-2.5 महीने। तो इस टाइम को मेरे भाई आप वेस्ट ना करो। जी हाँ, आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इस टाइम को वेस्ट ना करो, आप अपनी पढ़ाई को रखो। आप जिस भी क्लास में गए हैं आप उस क्लास के, मान लीजिए कि आपने 11th का exam दिया था तो आप 12th में चले गए, 9th का exam दिया था तो 10th में चले गए, 10th का exam दिया था तो आप 11th में चले गए। तो मतलब कि जिस क्लास में आप जाने वाले हैं उसके लिए आप अपनी पढ़ाई ज़रूर से शुरू कर दें। धीरे धीरे जो भी हो सकता है कि बहुत सारे लोगों के पास बहुत सारी books ना हो, लेकिन जो आपके पास है बस आप उस चीज़ को पढ़ना शुरू कीजिए, क्योंकि इस टाइम का आप वेस्ट मत कीजिए। सारी दुनिया तो परेशान है ही, पूरा देश परेशान तो है, लेकिन आप अपने लिए कुछ अच्छा कर लीजिए ताकि जब आपकी पढ़ाई हो, School आज नहीं तो कल तो खुलना ही है, तो क्यों ना आप उसके लिए पहले से तैयारी कर लें, परसेंट तक अपने सिलेबस कवर कर लेंगे। इस टॉपिक में मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको डिटेल बता दूंगा कि आप किस तरीके से पढ़ाई करें। लेकिन मेरे दोस्तों मैं इतना ज़रूर कहना चाहूँगा कि आप पढ़ाई ज़रूर करें और अपने लिए कुछ अच्छा करें। और ऐसा भी सुनने में आ रहा है कि हो सकता है कि जो CBSE के सिलेबस है और जो स्टेट बोर्ड के सिलेबस है ये लॉकडाउन की वजह से कम कर दिए जाए। इस पर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा, सबसे पहले मैं कंफर्म कर लूँ। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको यही बताना था, तो आप अपनी पढ़ाई शुरू कीजिए। और आपको ये वीडियो पसंद है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए कि आप क्या सोच रहे हैं, आप पढ़ाई किस क्लास में गए, आपके पास books है या नहीं, आप अपनी जो समस्या है आप हमसे कहिए, हम उसका ज़रूर आपको निवारण करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।